ऑलराइट गाइस, तो अपनी जुपिटर को तीन से चार दिन हो गए हैं स्टार्ट किए हुए। सो लेट्स सी कि ये पहले सेल्फ में स्टार्ट होती है या नहीं। तो इंजन एकदम ठंडा है, अब इससे ज़्यादा तो मैं आपको क्या ही टेस्ट कराऊं, थोड़ा विश्वास भी रखो मेरे पे। There we go. तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी scooter या फिर मोटरसाइकिल भी ऐसे ही एक सेल्फ में स्टार्ट हो जाए, वो भी भयंकर ठंडी के टाइम पे, तो मेक श्योर इस वीडियो को आप पूरा देखें। हाय एवरीवन, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। मेरा नाम jeet है और आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करने वाले हैं कि सर्दी के टाइम पे ऐसी कौन सी सात tips हैं या फिर ऐसे कौन से सात steps हैं जिनको अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका scooter या मोटरसाइकिल भी एक ही सेल्फ में सर्दी के टाइम पर भी स्टार्ट हो जाएगा। और ये वीडियो वैसे आप फ्यूल इंजेक्टेड मोटरसाइकिल्स के लिए भी कुछ हद तक अप्लाई कर सकते हैं, बट प्राइमरीली जो दिक्कत आती है वो आती है कार्बोरेटेड टू व्हीलर्स में। तो ये carburetor बायस ज़्यादा रहने वाली है, मतलब जिन भी भाइयों के पास carburetor वाले व्हीकल्स हैं ये वीडियो उनके लिए ज़्यादा सूटेड रहेगी। So with that being said, without wasting much time, let's get started. But उससे पहले बात करते हैं इस वीडियो के स्पॉन्सर की, जो कि हैं Carpium bike scanner. So basically Carpium bike scanner की हेल्प से आप अपनी बाइक को प्रॉपर्ली स्कैन कर सकते हैं, उसके कोड्स हैं उनको डायग्नोज कर सकते हैं, रीसेट कर सकते हैं, सर्विस रीसेट कर सकते हैं एंड साथ ही साथ जो लाइव डेटा है बाइक का उसको भी आप एक्सेस कर सकते हैं। और अभी चल रही है इनकी रिपब्लिक डे की सेल, जिसमें इनके सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर फ्लैट फिफ्टीन परसेंट का डिस्काउंट है। So do check it out, link description में दिया है। एंड अभी back to the video. Alright, तो अब आते हैं अपने steps के ऊपर, लेकिन उससे पहले जो चीज़ हमें माइंड में रखनी है वो ये कि हमारा जो इंजन है वो हेल्दी कंडीशन में होना चाहिए। मींस कि अगर आपका इंजन वाइट स्मोक दे रहा है या उसमें वायरिंग का इशू है या कोई और ऐसी प्रॉब्लम है, तब ये जो steps हैं वो फॉलो करने का कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। ये फ़ायदा तभी होगा जब आपका इंजन बेसिक कंडीशन जो है उसकी वो हेल्दी है, यानी कि वायरिंग में कोई इशू नहीं है, इंजन में कोई इशू नहीं है, सारी चीज़ें प्रॉपर्ली फंक्शन कर रही हैं। इट इज़ जस्ट कि जब आप उसको सुबह स्टार्ट करते हैं तब वो आपको थोड़ा सा परेशान करता है, तब ये steps आप फॉलो करिएगा एंड रिजल्ट आपके सामने होगा। तो सबसे पहले स्टेप की बात करते हैं, वो रहने वाला है कि जब भी आप अपने टू व्हीलर की सर्विस कराते हैं तो जो engine oil आप यूज़ करते हैं, मेक श्योर करें कि उसकी जो ग्रेड है वो अप्रोप्रिएट हो। इसके साथ में एक बुक आती है ओनर्स मैनुअल नाम से, उसको पढ़िए, उसमें ग्रेड लिखी हुई मिलेगी। अगर five W thirty grade recommend कर रखी है तो वही डालना है, टेन डब्ल्यू थर्टी अगर रिकमेंड कर रखा है तो वही डालना है। अगर आप ग्रेड के साथ छेड़छाड़ करेंगे तो ग्रेड से होता क्या है कि वो engine oil की जो विस्कोसिटी होती है उसको चेंज कर देती है एंड उसी के अकॉर्डिंगली ग्रेड डिसाइड होती है। अब कंपनी ने इंजन को टेस्ट करके ग्रेड पहले से तय कर रखी है, अगर आप उस ग्रेड को यूज़ ना करके गलत ग्रेड डालेंगे तो चांसेस हैं कि इंजन है वो कोल्ड स्टार्टिंग में दिक्कत करेगा।
दूसरी, जो engine oil आप डलवा रहे हैं, मेक श्योर करें कि वो अच्छी क्वालिटी का हो, उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो उसमें चिकनाई अच्छी होनी चाहिए, उसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। क्योंकि जब आप टू व्हीलर को खड़ा कर देते हैं तो जो इंजन में जो oil होता है वो सारा का सारा नीचे जाने लगता है, तो पिस्टन के ऊपर oil नहीं रहता है, जो हमारा सिलेंडर वॉल है उस पर oil नहीं रहता है, और ऐसे सारे जो मेटल के पार्टिकल्स होते हैं इंजन के उन पर से oil नीचे गिरने लगता है, उसकी चिकनाई खत्म होने लगती है। लेकिन एक अच्छी क्वालिटी का जो engine oil है वो अपनी चिकनाई है उसको बना के रखेगा, उसके मॉलिक्यूल्स हैं वो मेटल को पकड़ के रहेंगे। तो जब आप स्टार्ट करेंगे ना पहली बार सुबह सुबह, तब इंजन आसानी से रोटेट हो पाएगा और जो हमारी स्टार्टर मोटर है उसको भी कम जोर आएगा। अगर आप किक से स्टार्ट करते हैं तो भी इंजन अच्छे से जल्दी स्टार्ट हो पाएगा। तो इसलिए engine oil बहुत इंपॉर्टेंट है। With that being said, tip number two की बात करते हैं, जो कि रहने वाली है carburetor की क्लीनिंग। अब अगर टाइम टू टाइम आप carburetor को साफ नहीं करवाते हैं तो आजकल वैसे ही जो हमारा petrol है उसमें एथेनॉल आने लग गया है हल्का हल्का। एथेनॉल बनता है गन्ने से और उसके जो पार्टिकल्स हैं, अब मैं ये नहीं कह रहा कि डायरेक्टली वो गन्ने के पार्टिकल्स हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो एथेनॉल petrol में मिक्स हो रहा है वो रेजिड्यू छोड़ता है, एक सफ़ेद पाउडर जैसा carburetor की जो बाउल होती है नीचे वाली प्याली, उसमें आपको इकट्ठा हुआ दिख जाएगा आफ्टर सम टाइम, लाइक पाँच छः हज़ार किलोमीटर के बाद में। तो इसलिए छः हज़ार से दस हज़ार के बीच में आप टाइम टू टाइम जो carburetor उसकी क्लीनिंग कराते रहिए, ताकि जो जेट्स वगैरह हैं वो क्लॉग ना हो। क्योंकि जब हमारा जो पायलट जेट होता है वो क्लॉग हो जाता है तो उसकी वजह से जो स्टार्टिंग में जो आइडल मेंटेन करनी रहती है इंजन को, वो नहीं हो पाती है, एंड उसी की वजह से फिर स्टार्टिंग इश्यूज आते हैं। तो एक ये टिप है। उसके बाद में थर्ड जो हमारा स्टेप है या टिप है वो रहने वाली है carburetor की tuning. जी हाँ, carburetor जो है उसको हमें ट्यून करना पड़ता है और वो tuning भी हम जितनी बार carburetor की सफाई कराते हैं उतनी बार आई थिंक हमें करवानी चाहिए। तो tuning अगर आप carburetor की प्रॉपर रखेंगे तो हवा और petrol दोनों सही मात्रा में जाएंगे, और जब हवा और petrol एकदम सही मात्रा में जाएंगे तो इंजन भी जल्दी स्टार्ट होगा और वो चलेगा भी अच्छा। तो इसलिए carburetor tuning को भी ध्यान में रखना है। वैसे इस टॉपिक पर अभी तक इस channel पर वीडियो नहीं आई है, I know बहुत सारे लोग वेट कर रहे हैं उस वीडियो का, तो इससे अगली वाली जो वीडियो है वो आपको carburetor tuning की ही देखने को मिलने वाली है। उसमें बेसिक बेसिक जो भी रहता है carburetor tuning का वो आपको अच्छे से क्लेरिफाई कर दूंगा। With that being said, tip number four क्या रहेगी? वेल, टिप नंबर फोर रहने वाली है valve clearance. जी हाँ, जो tappet एडजस्टमेंट होती है वो कोल्ड स्टार्टिंग में एक बहुत ही मेजर रोल प्ले करती है। देखो होता क्या है कि valve clearance दी क्यों जाती है, वो इसलिए क्योंकि जब इंजन ठंडा होता है तब मेटल अलग स्टेट में होता है, जब इंजन गर्म होता है तब मेटल थोड़ा सा एक्सपैंड होता है, और उस एक्सपेंशन को कंट्रोल करने के लिए हम क्लियरेंसेस देते हैं। तो जब valve clearance प्रॉपर नहीं होगी तो जब इंजन ठंडा रहेगा तब उसकी जो वाल्व की स्पेसिफिकेशंस है वो मीट नहीं होंगी, and that is the reason कि इंजन है वो हम लगातार सेल्फ मारते रहते हैं, मारते रहते हैं, मारते रहते हैं, स्टार्ट नहीं होता है। लेकिन जैसे ही सेल्फ मारने से, फ्रिक्शन से जैसे ही थोड़ी सी गर्मी आती है ना इंजन में, उसके बाद इंजन अच्छे से स्टार्ट हो जाता है और फिर पूरे दिन इंजन अच्छे से स्टार्ट होता है, बस सुबह सुबह परेशान करता है। तो valve clearance एडजस्टमेंट अगर आप करवा लेंगे तो वो प्रॉब्लम आपको देखने को शायद ही मिलेगी। फिर बारी आती है हमारी टिप नंबर फाइव या फिर स्टेप नंबर फाइव की, वो रहने वाला है चोक। अब काफ़ी लोग चोक का वर्ड सुनते ही मतलब ऐसे हो जाएंगे कि चोक यूज़ करना पड़े तो फिर वो इंजन किस काम का, tuning किस काम की। भाई ऐसा नहीं है। जैसे फ्यूल इंजेक्टेड मोटरसाइकिल्स आ रही हैं ना, तो वो जब शुरू में Cold Start होती हैं तब वो क्या करते हैं, वो करते हैं कि थोड़ा सा petrol ज़्यादा डंप कर देते हैं ताकि इंजन जल्दी स्टार्ट हो जाए। थोड़े उनके आरपीएम भी ज़्यादा रहते हैं, फिर आरपीएम धीरे धीरे कम होने लगते हैं। चोक क्या करता है, चोक यही काम करता है, बस वो मैकेनिकली करता है। तो आप अगर चोक को अच्छी कंडीशन में रखेंगे, यानी कि अगर वो केबल ऑपरेटेड है तो उसकी केबल को अच्छी कंडीशन में रखिए, लीवर ऑपरेटेड है तो मेक श्योर कि वो लीवर टूटा हुआ नहीं हो, प्रॉपरली काम करे, ताकि सुबह सुबह जब आप पहली बार स्टार्ट करें इंजन को, तब आप चोक खींचिए, सेल्फ मारिए, एकदम स्मूथली स्टार्ट होगा। लेकिन वो तभी होगा जब ये सारी कंडीशंस मीट करेंगी। अगर valve clearance में दिक्कत है तो भी चोक काम नहीं करेगा, carburetor प्रॉपर्ली क्लीन या ट्यून नहीं है तो भी चोक काम नहीं करेगा, काम करेगा तो गलत तरीके से करेगा, मतलब थोड़ा रफ करेगा। तो वो सारी चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ें मिल कर के एक हार्मनी क्रिएट करती हैं एंड तभी जो इंजन वो परफेक्टली Cold Start होता है। तो इसलिए चोक यूज़ करने में शर्माना नहीं चाहिए। चोक बना ही इस काम के लिए है। अगर साथ में जो किताब आई है ना ओनर्स मैनुअल, उसको खोल करके पढ़ोगे तो उसमें लिखा हुआ भी रहता है कि use choke for cold start. जैसे ही इंजन थोड़ा सा वार्म अप हुआ, चोक हमने बंद कर दिया, खत्म बात। चोक की दिक्कत कहाँ आती है, जब आप चोक लगा रहने देते हैं और आप 20-30 किलोमीटर चले गए, तब आपका इंजन खराब होता है। वैसे नॉर्मली Cold Start में यूज़ करने से इंजन खराब नहीं होता है। तो एक वो चीज़ है जो कि आपको माइंड में रखनी है। उसके बाद में स्टेप नंबर सिक्स, छह नंबर टिप क्या है, वो है हेल्दी battery. सुबह सुबह सर्दी का टाइम है, आपको वैसे ही ठंड लग रही है, आप वैसे ही मेंटली प्रिपेयर हो रहे हो कि यार टू व्हीलर लेके जाना है सर्दी में, और फिर आप सेल्फ का बटन दबाते हो, battery डेड, फिर आप किक से लगे हुए हो, और आजकल की मोटरसाइकिल्स तो ऐसी आ रही हैं उनमें किक भी नहीं आती है, तो क्या करोगे। तो इसलिए जो battery है उसकी कंडीशन अच्छी रखो। battery के कोल्ड क्रैंकिंग एम्पियर्स होते हैं, वो उसकी हेल्थ को डिफाइन करते हैं, और सर्दियों में सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है battery को, क्योंकि battery ठंडे मौसम में अलग तरीके से बिहेव करती है। उस पर लाइक एक तरीके से ये मान लो कि जोर ज़्यादा पड़ता है, क्योंकि इंजन भी ठंडा है, उसके जो उसका जो फ्रिक्शन है वो भी बढ़ चुका है, साथ ही साथ और भी बहुत सारे वेरियस फैक्टर्स हैं जो कि सर्दी में battery को फोर्स कर रहे होते हैं दम तोड़ने के लिए। और दो साल पुरानी या तीन साल पुरानी battery होती है या फिर नई battery भी अगर सही तरीके से मेंटेन नहीं करी गई है तो वो भी दम तोड़ देती है। तो इसलिए अपनी battery को हमेशा अच्छी कंडीशन में रखो, battery का टेस्ट करवाओ battery टेस्टर से, अगर उसमें फेल आ रहा है तो नई battery डलवा लो, क्योंकि सुबह सुबह कोई किक नहीं मारना चाहता है। और हाँ, एक ये मिथ भी क्लियर कर देता हूँ, ज़रूरी नहीं है कि आप किक से ही सुबह सुबह स्टार्ट करें, लेकिन अगर आपकी battery कमज़ोर है और आपको पता है कि battery कमज़ोर है तो पहला सेल्फ किक से लें ताकि battery थोड़े और दिन चल जाए। तो अगर आप थोड़ी सी कंजूसी करना चाहते हैं, battery को थोड़ा और दिन चलाना चाहते हैं, तो पहला सेल्फ जो है सुबह का वो आप किक से मारिए ताकि battery पर कम लोड आएगा, battery थोड़ा थोड़े दिन और निकाल देगी। एंड उसके साथ ही सबसे आखिरी जो टिप है, सातवीं टिप, उसके बारे में बात करना चाहूँगा, वो रहने वाली है proper method of cold starting. जी हाँ, सुबह सुबह बाइक को या scooter को स्टार्ट करने का भी एक तरीका होता है। वो तरीका क्या होता है अभी आपको डेमो करके दिखा देता हूँ। ऑलराइट, सो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चाबी ऑन करी, इग्निशन में लाइट आ गई। अभी हम क्या करेंगे, चौक को खींचेंगे। अब इसमें ब्रेक दबा के रखना पड़ता है तो मैंने पहले से दबा रखा है। तो अब करते हैं स्टार्ट। अब मैं रेस भी नहीं दूंगा, ये हो गई स्टार्ट। अब थोड़ी देर इसको ऐसे ही स्टार्ट रहने देंगे, लाइक 10 या 15 सेकंड के लिए। एंड जैसे ही हमारे 10 से 15 सेकंड हो जाएंगे उसके बाद में हम क्या करेंगे, उसके बाद में हम चौक को नीचे कर देंगे। There we go. अब ये स्टार्ट है, देख सकते हैं मैं ना रेस दे रहा हूं ना कुछ और कर रहा हूं। ये है प्रॉपर तरीका। लोग क्या करते हैं, सुबह सुबह पूरी रेस देंगे, इंजन को जल्दी से गर्म करने की कोशिश करेंगे। भाई वो सब आपके इंजन की ऐसी की तैसी कर रहा है। अब इसके पीछे का क्या लॉजिक है वो कभी फिर और बताऊंगा। Cold Start का यही तरीका है, इतनी देर स्टार्ट रख लेना। अब बैठिए, जाइए, थोड़ा आराम से चलाइएगा। जब इंजन गर्म हो जाए तब आप कैसे भी चला सकते हैं। अब बंद कर देता हूँ, यहाँ पॉल्यूशन बढ़ रहा है क्योंकि ये बंद कमरा है। तो देखा आपने, कुल सात tips मैंने आपको दी हैं। अगर आपने उनको टाइम से प्रॉपर तरीके से फॉलो करा तो ऐसे ही आपका टू व्हीलर स्टार्ट होगा। और बिल्कुल भी मुश्किल चीज़ें मैंने आपको नहीं बताई हैं, सारी चीज़ें आसान हैं। कुछ चीज़ें आप mechanic से करा सकते हैं, कुछ चीज़ें आप खुद कर सकते हैं। और जो लास्ट वाली टिप है तरीका स्टार्ट करने का, वो तो I think आप फॉलो कर ही सकते हैं। तो अगर ऐसा आप करते हैं तो आपका टू व्हीलर सालों साल चलेगा, आपको कभी परेशान नहीं करेगा और आपकी जो at least two wheeler ownership का जो एक्सपीरियंस है वो ट्रबल फ्री रहेगा। इसी के साथ इस वाली वीडियो में इतना ही गाइस, फिर मिलेंगे कभी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।